मामूली विवाद पर एक दर्जन लोगों ने मिलकर एक परिवार के मा और बेटे पर किया जानलेवा हमला पूरा मामला बरेला थाना अंतरकत ग्राम मलारा गाव का है जहां दो दिन पहले हुआ था विवाद जिसमें पड़ोस में रहने वाले सुबास पटेल और उसके सातियों ने मामूली विवाद पर रंजित यादो और उसकी मा पर किया था हमला जिसके बास से युवक रंजित यादो ला पता है खोजबिन करने पर गाव से कुछ दूर खेत में गायल रंजित के कप्ड़े मिले जिसकी जानकरी बरेले थाने में दी गई पुलिस ने मामले को जाज मिलिया सिक्लीन भारत से शुबित गारू की रिपोर्ट जबलपूर जी बताएं क्या विबाद हुआ थाथ अब गाड़ी पेसे हुआ था मेरे घर से गारी निकली गहाई कैने के लिए तद। और और मेरे लड़के ने जय सिंटाला झाल शबाराई मेरे लडरगा झाल दुवास के घ्याराथ जुड़ा है सवास अभात भाद दई झाली तो उसने गाड़े ल cancel. मेरे लड़के चाड़ के टीजू कटिते दस दाओ ज़रा तो सुनदाना थे लड़ा। कर्वाइब लड़का प्राण ले ले हो तो इपने मेरे को भी मारा तो मैं वह हो तो आप हो सो गई पर मैंने नहीं देखो कि मुर्ड़का वताई डाला है कि मैं डाली हूं फर जे मौ छोतो बालों महों हुए ठाख़ ले अगा यह दोनों मलारा के रहने वाले हैं और दोनों को डाली गुप्तर कृए है अब इनका कहना कि जितनी गाली गुप्तर के बाद से लड़का आया नहीं घर तो उसे में गुम इंसान कायम किया गया है तो तरास करते है कि इससा क्या मामला है उसके हिसा कारवाई की जाएगी जाएगी अभी गुम तलास करवा रहे है उसकी